हाय एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल grahany garden blogs में। दोस्तों, बहुत दिन हो गया था मैंने अपना लंच रूटीन शेयर नहीं किया था, सो आज मैं लंच में कुछ नया और चटपटा सा बनाने जा रही हूँ। सोचा आप लोगों से भी शेयर करते जाऊँ। तो यहाँ मैंने जो स्वीट कॉर्न होते हैं वो ले लिए हैं, साथ में जीरा डाल दिया है, हरी मिर्ची डाल दी है, नमक अपने स्वाद के अनुसार, और साथ में मैंने लाल मिर्ची भी इसी में डाल दी है। मतलब सारे जो हमें मसाले इसमें डालना है इकट्ठे मैंने डालकर इसका पेस्ट बना लिया है मिक्सर के जार में, और एकदम महीन पेस्ट बनाया है, दरदरा सा नहीं बनाया है। उसके बाद में धनिया पत्ती डाल दी है काट कर, और साथ में एक बड़ा सा प्याज काट कर इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं हम लोग या फिर हाथ से भी कर सकते हैं। साथ में इसमें मैंने आधा कटोरी भी नहीं कह सकते, छोटी चम्मच से तीन चम्मच मैंने लिया है इसमें बेसन, और बेसन को अच्छे से मिक्स कर लिया है हाथ से ही। और उसके बाद छोटे छोटे मैंने जिस प्रकार से हम लोग मार्केट में बड़े लेते हैं उस प्रकार से मैंने कढ़ाई में और बड़े को तल लिया है। और ये स्वीट कॉर्न के बड़े हैं, बहुत ही टेस्टी और यम्मी लगते हैं। आज नया lunch box के लिए कुछ बनाने के लिए नहीं था मेरे पास में, तो सोचा चलो आज मैं इसे ही ट्राई कर लेती हूँ, ताकि एक नई डिश भी हो जाएगी हमारी और हमारा लंच भी रेडी हो जाएगा। जो कि अभी सभी लोगों को ऐसे जो लंच की नई नई जो रेसिपी बनती है वो बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी लगती है। तो आज बस सिर्फ मैंने सिंपल तरीके से ही आज तैयार किया हुआ है लंच। तो ये देखिए पूरे अच्छे से हमारे जो बड़े बोलना चाहिए वो रेडी हो चुके हैं और एकदम क्रंची और क्रिस्पी बना है। आज का हमारा लंच बहुत ही टेस्टी भी दिख रहा है। साथ में इसमें हम लोग चटनी वगैरह नारियल की या फिर पुदीने की चटनी या फिर टमाटर सॉस के साथ में हम लोग आराम से इसे सर्व कर सकते हैं। तो मैं टमाटर के सॉस के साथ में ही इसे खाना पसंद करती हूँ, क्योंकि ज़्यादा तेज़ वगैरह नहीं खाती हूँ। तो देखिए आज हमारी बहुत ही स्वीट सी यहाँ लंच रेसिपी बनकर रेडी हो चुकी है। आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। Thank.